हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल Mum's Bakery में। आज मैं आपके साथ चमचम मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। गाइस, चमचम मिठाई बनाना बहुत ही आसान है और आज मैं इसके सारे सीक्रेट आपके साथ शेयर करूँगी। ये एकदम हलवाई स्टाइल में बनके तैयार होगी। तो गाइस, शुरू करते हैं हम चमचम बनाना। तो उसके लिए मैंने ये लिया है अमूल का टोन्ड Milk. ये एक Litre Milk है। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं, किसी भी ब्रांड का। आप चाहे तो गाय का भी या भैंस का भी दूध ले सकते हैं। तो गाइस, शुरू करते हैं हम चमचम बनाना। तो मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें थोड़ा पानी डाल दिया। तो पानी इसलिए कि दूध तले में चिपकेगा नहीं पानी डालने से। अब हम दूध अच्छे से उबाल लेंगे। तो गाइस, मैंने सारा दूध डाल दिया है और अब इसको हम गैस पे गर्म होने के लिए रख देंगे। तो हमें दूध को उबाल आने तक गर्म कर लेना है। दूध हमारा उबल चुका है और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। कई सिर्फ पाँच मिनट ही ठंडा करना है और पाँच मिनट के बाद इसको हम फाड़ लेंगे। तो उसके लिए मैं लूँगी सिरका। आप नींबू से भी फाड़ सकते हैं। तो मैंने ली है ये तीन टेबलस्पून विनेगर यानी कि सिरका और उसमें मैंने डाल दिया ये डबल इसका पानी और इसको मिक्स करके, और हम दूध हमारा ठंडा हो चुका है तो धीरे धीरे करके मैं उसमें डालती जाऊंगी। इस दूध को हम फाड़ लेंगे। तो धीरे धीरे दूध फट चुका है। तो देखिए गाइस, पानी अलग से और छेना अलग से हो चुका है। तो दूध हमारा अच्छे से फट गया और छेना बन के रेडी है। तो उसको हम छान लेते हैं। तो छानने के लिए मैंने ली एक छन्नी और उस पर रख दिया है मैंने ये सूती कपड़ा। आप कोई भी मलमल का या सूती कपड़ा या कोई चुन्नी अपनी, तो उसमें आसानी से आप छेना को छान सकते हैं। तो मैंने इस छेना को छान लिया है। और गाइस, जो दूध फटने के बाद जो पानी बचता है उस दूध का, तो वो भी हमारे बहुत यूज़ का होता है। उससे हम दाल भी बना सकते हैं, उसको आटा लगाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसका बाद में यूज़ करूँगी, तो मैं इसको साइड में रख देती हूँ। और अब चलते हैं अगले प्रोसेस पे। तो उसके लिए लिया है मैंने एक ये पैन और उस पर रख दी मैंने ये छन्नी। तो इसको छेना को हम अच्छे से अब धोएंगे। धोना इसलिए ज़रूरी है कि सिरके से इसमें खटास आ जाती है और वही खटास हमें अच्छे से निकालनी है। तो इसको हम पानी डाल के अच्छे से धो लेते हैं। तो मैंने पानी डाल के इसको अच्छे से धो लिया है।
और अब हम इसको निचोड़ लेंगे। तो देखिए गाइस, इस तरह से इसको दबा दबा के थोड़ा निचोड़ लें, बहुत ज़्यादा नहीं दबाना है, धीरे धीरे दबा दबा के पानी निकाल दें और एकदम नहीं सुखाना है। हाँ, थोड़ा गीला रखना है इसको। और अब एक प्लेट में हम इसको निकाल लेते हैं। कोई भी प्लेट या कोई भी थाली जिसमें हम आसानी से इसको मिक्स करें, तो इतना वो बड़ा होना चाहिए। तो मैंने ये प्लेट ली है और इसमें हम आसानी से इसको मसल मसल के चिकना बनाएंगे। तो देखिए गाइस, इस टाइप का थोड़ा ये गीला होना चाहिए। अब इसको आसानी से हम चिकने डो के रूप में इसको बना लेंगे। तो उसके लिए अभी तो जैसे कि बिखरा बिखरा सा आपको दिख रहा है ना, तो बाद में जब इसको हम वो हाथ से मथेंगे तो एकदम चिकना डो बन जाएगा ये। तो उसके लिए हमें पाँच मिनट तो लग ही जाएंगे। तो हम इसको अच्छे से मथ लेते हैं। और अब मैं इसमें डालूंगी खाने वाला पीला रंग। आप पाउडर कलर भी डाल सकते हैं और जो भी कलर चाहें आप डाल सकते हैं। ग्रीन कलर डालें, पिंक कलर डालें या बिना कलर के भी बनाएं। तो मैंने थोड़ा सा इसमें येलो कलर डाल दिया है, इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं इसमें। तो गाइस, मैंने येलो कलर भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करते करते ये एकदम चिकना डो बन जाएगा हमारा। तो ये अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर दिया है इसमें। अब इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून भर के सूजी। मैंने ये बारीक सूजी ली है, तो आप बारीक सूजी ही लें। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसमें। तो मैंने सूजी को भी अच्छे से मिला दिया है। सूजी हमारी मिल चुकी है। और अब हम इसमें डालेंगे one fourth teaspoon baking powder और एक टेबलस्पून इसमें डालेंगे हम अरारोट। अरारोट की जगह पर आप इसमें Cornflour भी ले सकते हैं और इनको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो गाइस, मैंने इनको भी अच्छे से मिला दिया है और हमारा एक डो बनके रेडी है। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा डो सही से बना के नहीं। तो गाइस, एकदम अच्छा सा डो बन के रेडी है। देखिए हमारा ये चमचम कहीं से फटा भी नहीं है, कोई क्रैक्स इसमें नहीं आए हैं। तो हमारा डो रेडी है। और देखिए कितना चिकना डो हमारा बन के रेडी हुआ है। मैंने टोन्ड Milk लिया है फिर भी। तो अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस पे। तो उसके लिए मैंने ली है ये कढ़ाई। आप कोई भगोना कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। तो मैं इसमें डालूंगी two and half cup sugar, यानी कि ढाई Cup चीनी। और इसमें अब हम डालेंगे चार Cup पानी। इस इसमें मैंने लिया है two and half cup sugar and four cup water. और इसको हम एकदम घुलने तक ही इसको हम गर्म करेंगे। हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, हमें सिर्फ इसको चीनी घुलने तक पकाना है। तो अब चलते हैं हम जब तक हमारी चीनी घुल रही तो हम अपने सारे चमचम रेडी कर लेते हैं। तो देखिए गाइस कितना अच्छा सा हमारा डो बना है और बड़े अच्छे से हमारे चमचम तैयार हो रहे हैं। तो उनको सबको ऐसे ही इसी साइज़ में बना के रेडी कर लेती हूँ। तो गाइस देखिए बड़े अच्छे से हमारे चमचम बन के रेडी हैं। तो मैंने सारे चमचम बना लिए हैं और अब हम देख लेते हैं कि चीनी अच्छे से मिक्स हुई कि नहीं पानी में। तो चीनी एकदम से घुल चुकी है पानी में और हमें बस ऐसी ही वो चीनी घुलने तक इसको उबालना है। बस कोई तार नहीं बनाना है इसमें, बस सिर्फ पतली सी चाशनी बनानी है। और अब ये बॉयल हो चुका है पानी, तो हमें उबलते पानी में ही एक एक करके सारे चमचम डालने हैं। एक साथ सारे चमचम नहीं डालने हैं, तो एक एक करके डालते जाएं और आंच को तेज़ रखें। उबलते पानी में ही चमचम डालने हैं। अब हम इनको सबको ऐसे ही इसमें डालते जाएंगे और ढक के इसको पाँच मिनट के लिए तेज़ आंच पे, यानी कि हाई फ्लेम पे इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पका लेंगे। और पाँच मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेते हैं एक बार। देखिएगा इस पाँच मिनट हो चुकी है और उनका साइज़ डबल हो चुका है। अब इनको हम ढक्कन हटा के और बिल्कुल हल्के हाथ से इनको पलट देंगे। तो ढक्कन हमने हटा दिया है और अब हम इसको हल्के हाथ से बिल्कुल पलट देंगे। पाँच मिनट से पहले बिल्कुल भी इनको छूना नहीं है, नहीं वे टूट जाएंगे। तो हमने इनको सबको पलट दिया है और अब हम आंच कर देंगे धीमी और इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे। गाइस आंच तेज़ नहीं करनी है, अगर आंच तेज़ कर दी तो आपकी ये चमचम इसकी चाशनी गाढ़ी हो जाएगी और आपको एक्स्ट्रा पानी ऐड करना पड़ेगा। हम एक्स्ट्रा पानी ऐड नहीं कर रहे, तो हमें धीमी आंच पे ही इसको ऐसे ही पकने देना है। तो गाइस अभी तो ये जैसे ऊपर तैर रहे हैं और बाद में ये एकदम इसमें नीचे बैठ जाएंगे, तो समझो हमारे चमचम रेडी हो चुके हैं। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे चार से पाँच घंटे के लिए और उसके बाद हम इनको निकाल के एक प्लेट में चार पाँच घंटे तो आपको आराम से इनमें लग जाएंगे। तो आप इनको चार से पाँच घंटे के लिए तो चाशनी में ही डिप रहने देना है आपको। देखिए नीचे से ये नीचे अच्छे से बैठ चुके हैं और हमारे चमचम एकदम रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको चार पाँच घंटे के लिए मैंने इसको पाँच घंटे पूरा मैंने इसको रखा और अब इसको चाशनी से बाहर निकाल के और हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। गाइस ये मैंने लिया है नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड Coconut powder. अब इसको में हम सारे के सारे चमचम लपेट लपेट के एक ट्रे में रखते जाएंगे। तो मैंने देखिए ये Coconut powder इस पर लपेट दिया है और एक एक करके सारे के सारे हम चमचम ऐसे लपेट लपेट के ट्रे में रखते जाएंगे। गाइस ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और गाइस अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो आप मेरी रेसिपी को शेयर करें, लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। तो गाइस ये आप ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी और अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड और अपने पड़ोसियों को ज़रूर खिलाएं। गाइस दिवाली का मौसम है, त्यौहार सारे नज़दीक हैं, तो आप अपने घर पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये मैंने पिस्ता को पहले से ही छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के रख लिया था, तो अब मैं इनको अच्छे से इसके ऊपर डेकोरेट कर देती हूँ, तो इनका लुक और भी अच्छा एकदम निखर के आता है। तो ये बहुत सुंदर दिख रहे हैं देखो। तो अब हम इसको थोड़ा सा आपको दिखाते हैं कि इसको कट करने के बाद इसका अंदर से टेक्सचर कैसा आता है। तो गाइस देखिए, अब हम इसको कट भी कर लेते हैं। वाह, देखिए कितना सॉफ्ट और एकदम से ये जूसी बना है। तो गाइस ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट मेरे साथ शेयर करें।